हेलो फ्रेंड्स, Shivi Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं lauki ki sabji. तो इसे कैसे बनाते हैं, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने ली है lauki, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट। तो अभी हम क्या करेंगे, जो lauki है इसे हम छील लेंगे और कट करके रख लेंगे। तो इसे हमें चिप्स की तरह कट करके रखना है। तो जो चिप्स जो हम कट करेंगे ना तो वो ज़्यादा मोटे होंगे ना ही ज़्यादा पतले। इसे हमें बीच साइड से ही रखना है, जिसे हम इसे सेकें तो ये आराम से सीख जाए तवे पे। तो देखिए इसे हमने सारे जो lauki है उसे कट करके रख लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से मसाले। तो मसालों में हमने लिया है वन फोर्थ स्पून के करीब हल्दी पाउडर, वन फोर्थ स्पून के करीब नमक, वन फोर्थ स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर। जो मसाले हैं उसे हम ज़्यादा नहीं इसमें ऐड करेंगे, नहीं तो ये मसाले हैं जो तवे पर जब सेकेंगे तो वो जल जाएंगे और lauki हमारी कच्ची रह जाएगी। तो साथ ही अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून के करीब besan. अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे जो lauki में हमारा जो besan और मसाले हैं वो हल्के से इसमें लग जाएं। तो देखिए इसमें हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से लग चुके हैं। तो तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून के करीब oil. तो oil भी हमने इसमें ऐड कर दिया। अब हम इसमें जो lauki है उसे हम इस पर रख के हल्का सा सेकेंगे। तो इसे हम दो मिनट के लिए धीमी आंच पे सेकेंगे, जिससे जो lauki हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी जले ना। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे पलट के देखते हैं कि हमारी lauki हो चुकी है या नहीं। तो देखिए जो lauki हमारी हल्की सी क्रिस्पी हो चुकी है और देखो यदि देखते हैं तो हमारी जो lauki है पाँच मिनट के करीब हो चुका है। ये दोनों साइड से अच्छी पक चुकी हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो निकाल के हम इसे दूसरे बर्तन में रख लेते हैं। अब इसी तरह से हम जो बाकी बची हुई lauki है उन्हें भी इसमें डाल के और इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी जो lauki है वो फ्राई हो रही है। साथ ही दूसरे साइड हम क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे जीरा और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन बारीक कटा हुआ। तो इसे हम चला लेंगे जिससे अदरक और लहसुन जले ना। तो देखिए ये हमने इसे चला लिया है, अदरक और लहसुन पक चुके हैं। तो साथ ही इसमें ऐड कर देंगे अब प्याज बारीक कटा हुआ और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो इसे भी हम साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ी सी हींग। तो देखिए इसे हमने इसे हींग ऐड करके इसे चला लेंगे। तो प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट जो हमने लिया था। तो इसे भी हम चला लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़े से मसाले। तो मसालों में हम हमने लिया है वन टेबल स्पून के करीब हल्दी, वन टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून के करीब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार, साथ ही वन हाफ़ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला और वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा कटोरी के करीब दही। दही को हम जल्दी से ही चलाएँगे, नहीं तो ये हमारा फट जाएगा। तो देखिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक करके पका लेंगे। तो देखिए हमने इसे ढक दिया था और ये जो मसाला हमारा काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो अभी हम इसे निकाल लेंगे और इसे हम फिर से चलाएंगे। तो देखिए मसाला हमने चला लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो lauki हमने सेक के रखी हुई थी उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इसे हम इसे और साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़े से प्याज। तो हमने कट करके रखे हुए थे तो वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे सबको और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी। ग्रेवी तो आप अपने टेस्ट के अनुसार ही बना सकते हैं। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे आधा आधा कप के करीब पानी। तो इसे हम ढक करके पका लेंगे, जिससे lauki हमारी जो थोड़ी सी पकी हुई थी तो अभी और ये सॉफ्ट हो जाएगी। तो देखिए पाँच से दस मिनट के करीब हो चुका है, दस मिनट के करीब हो चुका है लगभग। तो अभी हम देखिए जो सब्ज़ी हमारी काफ़ी अच्छे पककर रेडी हो चुकी है। तो अभी गैस बंद करेंगे और इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को subscribe करें।
laukikisabji को आप राइस, पराठा, रोटी या किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।